नमस्कार, हम इस समय मौजूद हैं unnao के जिला अस्पताल के पीएम हाउस में और यहां पर एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आ रही है। अभी अभी हमें अ, सूचना से अभी जो सूत्रों से पता लगा है कि यहां पर एक व्यक्ति की हत्या हुई है या फिर उसके साथ एक्सीडेंट हुआ है। एक कर्मचारी जो कि फैक्ट्री में कार्यरत था उसकी अ, मृत्यु हो चुकी है। हमारे साथ यहाँ पर इनके परिजन और कुछ गांव के लोग भी यहाँ पर उपस्थित हैं। हम खुद इनसे इस घटना के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। तो सबसे पहले क्या नाम है आपका?
विवेक वाजपेयी।
विवेक जी, ये जो घटना हुई है इसके बारे में पूर्ण रूप से बताइए कि कैसे क्या घटना हुई और किस क्षेत्र का मामला है, किस फैक्ट्री का मामला है।
ये गांव ग्राम तिवारी खेड़ा का मामला है और ये जमका फैक्ट्री में काम करता था, हमारे गांव का बंदा है।
ये थाना कौन सा लगता है?
अचलगंज थाना, जमुका पेपर मिल में काम करता था।
अच्छा, तो क्या घटना घटी है उस व्यक्ति के साथ में?
हमें गांव से सूचना मिली कि गिर गए हैं, ये सूचना दी गई। तो हम जब यहाँ जिला अस्पताल आए तो इमरजेंसी में पता किया तो वहाँ पता नहीं लगा। ये पता बाद में हम दोबारा गए और पता किया तो ये मालूम पड़ा कि चीर घर में मिट्टी लेके गए हैं। यहाँ पे आए तो ये बोलेरो में बोरी में भर के लाए थे।
ये जो बोरी में भरकर लाए थे ये कौन लाया था और जो आपको सूचना दी गई थी ये सूचना सबसे पहले किसने आपको दी?
सूचना तो हमें गांव से मिली, लेकिन ये गांव का लड़का काम करता था, उसी ने सूचना दी गांव में।
अच्छा,
उससे फ़ोन हमारे पास आया तो हम यहाँ दौड़ के आए, तो बोरी में भर के बोलेरो में, में लेके आया और बोरी में भर के यहाँ पोस्टमार्टम हाउस में डाल दिया। अब इन्होंने वहाँ पे एक्सीडेंट उसका हुआ है कि इन्होंने मार डाला है, उसकी पोजीशन ऐसी है कि एकदम शरीर छित विचित है, देखने योग्य नहीं है।
अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे और जानना चाहूँगा कि जब आपको सूचना मिली तो आप फैक्ट्री में पहुँच के वहाँ पर किसी कर्मचारी से या फैक्ट्री मालिक से या फिर वहाँ के जो मैनेजर स्टाफ है किसी से आपकी बातचीत हुई?
हमारे हमारे गांव के दो तीन बंदे काम करते हैं, उनको बात नहीं करने दिया, उनको बंद करके रखा और बोले गांव में सूचना कर दो कि गांव गिर गए हैं, जबकि इन्होंने मार डाला है।
जो व्यक्ति खत्म हुआ है उसका नाम और पूरा परिचय दीजिए।
संतोष कुमार तिवारी, ग्राम तिवारी, उम्र लगभग चालीस साल,
उम्र लगभग क्या होगी? चालीस साल। और जो इस फैक्ट्री में कार्यरत था, कुछ आपको आइडिया है कितने समय से था?
करीब आठ दस साल से कर रहा था।
इस पूरे प्रकरण को लेकर आपने प्रशासन से अभी तक क्या आपको आश्वासन मिला है और क्या उसकी तरफ से कार्रवाई हुई है?
अभी अभी तक कोई आश्वासन नहीं मिला, ना पुलिस पुलिस पोस्टमार्टम हाउस से जो रिपोर्ट गई है वो कोतवाली गई है। हमने अपना एक बंदा भेजा है, अब वहाँ से क्या कार्रवाई होती है अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, ना कोई यहाँ पे आया है।
चलिए ठीक है, तो इस प्रक्रिया में हम और लोगों से भी बातचीत करेंगे। इस व्यक्ति की जो मृत्यु हुई है इसके पीछे इनके परिवार वालों से आप लोग मतलब क्या शासन से और प्रशासन से क्या मदद चाहते हैं?
भाई साहब, वहाँ पे कई हत्याएँ हो गई, एक नहीं, ये कोई नई घटना नहीं है, कई घटनाएँ घटनाएँ हुई हैं। उसके पीछे फैक्ट्री वाला जैसे कोई व्यक्ति गिर जाता है या कोई ढकेल देता है तो उसमें फैक्ट्री वाला यही कहता है गिर गए, लेकिन ये नहीं बताता। ये शत्रुता होती है, जैसे कि गांव-गांव में रहते हैं, इस द्वेष करते हैं, ढकेल दिया, या किसी जैसे कि किसी की उसका तनख्वाह मार रहे हैं या नहीं देना चाहते हैं, उसको किसी के माध्यम से ढकला दिया, समझो हमारी बात को, ठीक, उसको ढकला दिया, उसके बाद बता दिया गिर गए। बात ये है, इस फैक्ट्री पे कार्रवाई होनी चाहिए, उस मालिक पे कार्रवाई होनी चाहिए, इसको जेल भेजाना चाहिए। पैसा नहीं चाहिए, एक रुपया नहीं चाहिए, इसको जेल भेजना चाहिए, फैक्ट्री बंद करनी चाहिए। यहाँ पे कई मर्डर हो चुके, जो चाहेंगे वही होगा।
तो जैसा कि आप कह रहे हैं कि एक आरोप लगा रहे हैं फैक्ट्री के ऊपर कि इस तरीके की घटनाएं वहां पर जानबूझकर की जाती हैं, आपका यही कहना है?
नहीं, जानबूझ के की जाती हैं, कई मर्डर हो चुके हैं, आप नगर में पता कर लीजिए, unnao जिले की सारी मीडिया लेके जाइए, कई मर्डर हुए, एक मर्डर नहीं हुआ, कई मर्डर हुए वहाँ पे पैसा न देने के कारण। जैसे कि लाख दो लाख रुपया हो गया, तीन लाख हो गया, अब नहीं देना चाहते, उनकी इच्छा किसी के माध्यम से ढकला दिया, उसको सीधा मर्डर, उसके बाद बता दिया ढकला दिए गए। ये बात है, उनके साथ न्याय होना चाहिए, उनको मुआवजा मिलना चाहिए, न्याय होना चाहिए, नहीं उनको जेल भेजो, फैक्ट्री बंद करो।
परिवार के भी जन हैं, हम इनसे खुद जानना चाहेंगे कि इनकी किस तरीके की मांगे हैं और ये क्या किस तरीके का न्याय चाहते हैं।
That is a factory for harassment only for member and the company member and the helper is the totally harassment in this poor man. That means company owner is the asking for कि हेल्पर हेल्पर ही होता है, गरीब गरीब ही होता है, लेकिन अगर वो मर रहा है तो नो टॉकिंग नो अबाउट, उसकी लाश उठा के आप उसमें डाल दीजिए। बस मैं खाली अपनी अपनी इतनी बात कहना चाहता हूँ कि उस परिवार को आज तो उसके घर का सदस्य चला गया, उस घर का कमाने वाला चला गया, मैं उस घर के लिए, उस परिवार के लिए एक मुआवजा और उनके घर के लिए एक पर्सनल नौकरी चाहता हूँ। बस महोदय जी मेरा यही निवेदन है आपसे। Thank you.
तो जैसा कि आपने देखा कि ये इनके परिवार के कुछ जन थे, हमारे साथ जो मृत हैं उनके भाई भी यहाँ पर खड़े हुए हैं, मैं उनसे भी बात करूंगा। क्या नाम है आपका सर?
अमित कुमार।
अमित जी, आपके भाई की जो मृत्यु हुई है वो आपसे बड़े हैं या छोटे हैं?
बड़े हैं।
आपसे बड़े हैं। अच्छा, तो आप किस तरीके की मुआवजे की मांग रखते हैं और क्या आप प्रशासन से किस तरीके की सहायता और न्याय चाहते हैं?
तीन छोटे छोटे बच्चे हैं उनके, कम से कम 20 लाख रुपए तो उनके नाम होने चाहिए, क्योंकि कमाने वाला चला गया, अब कमाने वाला कोई है नहीं, कौन कमा के लाएगा, कौन खवाएगा, ये तो सब कोई जानता है। लेकिन हम पर्सनली न्याय चाहते हैं बस।
तो जैसा कि आपने सुना कि ये न्याय की मांग करते हैं और सबसे बड़ी चीज़ इन्होंने मुआवजे की भी बात करी, क्योंकि एक परिवार है जिस व्यक्ति की मृत्यु हुई है उसके तीन छोटे बच्चे भी हैं। इस तरीके की घटनाएं आए दिन unnao जिले के अंदर होती रहती हैं। ये अचलगंज थाना क्षेत्र का पूरा मामला है और हमने आपको पूरी पूरी बातों से यहाँ पर लोगों के साथ में रूबरू कराया, आपको बताने की कोशिश भी करी कि ये इस तरीके की घटनाओं पर रोक लगाई जाए और जो फैक्ट्री के कर्मचारी घर और जो भी फैक्ट्री का स्टाफ होता है उसको अपने कर्मचारी के ऊपर पूर्ण ध्यान रखना चाहिए।
करेंगे सर आपको।
इस तरीके की जो घटनाएं आजकल हो रही हैं इस पर प्रशासन को भी ध्यान देना चाहिए। मैं वीडियो जर्नलिस्ट गौरव के साथ में Chetan Sharma, A News Today, Unnao.